तो गाइज़ आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल में। और दोस्तों आज के इस वीडियो में आप सभी को मैं बताने वाला हूं कि कैसे आप अपना Instagram Account Ko Private कर सकते हैं। तो आप सभी लोग इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिए और अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए दोस्तों और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। सो गाइस चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं आपको बताता हूं कि कैसे आपको Instagram Account को प्राइवेट करना है। ओके, तो चलिए मैं आपको बताता हूं। तो सबसे पहले तो आप गाइज यहाँ पे सबसे पहले प्ले स्टोर में जाइए और यहाँ से आपको इंस्टाग्राम एप्लीकेशन को सबसे पहले अपडेट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको इंस्टाग्राम एप्लीकेशन को ओपन करना है। तो जैसे ही आप ओपन करेंगे तो आपको इस तरीके से दिखेगा। तो यहाँ पे आपको करना क्या है, यहाँ पे आपको अपने अकाउंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे इस तरीके से दिखेगा, उस पर क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको कुछ इस तरीके से दिखेगा। तो यहाँ पे आपको अपना प्रोफाइल दिखेगा, एडिट का ऑप्शन आएगा। तो आपको यहाँ पे ऊपर की ओर थ्री लाइन यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पे आपको क्लिक कर लेना है। ये जो थ्री लाइन का ऑप्शन आ रहा है वहाँ पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको सेटिंग का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो आप यहाँ पे सेटिंग पे क्लिक कीजिए। सेटिंग पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको इस तरीके से दिखता है। तो अब यहाँ पे आपको थर्ड नंबर पे आपको प्राइवेसी का ऑप्शन देखने को मिलता है। तो ये जो प्राइवेसी का ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा है यहाँ पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो दोस्तों यहाँ पे आपको प्राइवेट अकाउंट का ऑप्शन देखने को मिलता है। तो ये जो प्राइवेट अकाउंट का ऑप्शन है वो आपको देखने को मिल जाता है। और अगर आप इसको ऑन करते हैं तो दोस्तों आपका जो प्रोफाइल है वो प्राइवेट हो जाएगा और आपके प्रोफाइल को गाइस कोई भी देख नहीं पाएगा कि आपने क्या-क्या फ़ोटो वीडियो अपलोड इंस्टाग्राम पे करी है, तो उसको कोई भी देख नहीं पाएगा। और अगर आप उसको फिर से अनप्राइवेट करना चाहते हैं तो दोस्तों आप इस तरीके से सेटिंग में आके इसको बंद कर सकते हैं, फिर आप जो है अनप्राइवेट हो जाएंगे। तो गाइज इसी तरीके से आप अपने अकाउंट को प्राइवेट कर सकते हैं इंस्टाग्राम के एप्लीकेशन में। तो आपको अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए।